Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे decimal representation of rational numbers और यह टॉपिक जो है class 9th में R D Sharma, R S Aggarwal, N C E R T और जितने भी बुक्स हैं class 9th की उन सब में दिया हुआ है। और ये टॉपिक जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ध्यान समझिएगा कि कैसे हम decimal के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं Rational numbers को और क्या मिलता है एग्जैक्टली। तो देखिए, किसी भी Rational number को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं decimal के फॉर्म में तो केवल दो तरीके के फॉर्म आ सकते हैं, ओनली टू फॉर्म्स। पहला फॉर्म इसे बोलते हैं हम लोग terminating decimals, terminating, terminating decimals. Terminating का मतलब यह हुआ कि वो टर्मिनेट हो जाएगा एक फिक्स इंटरवल के बाद, ठीक है। और दूसरा जो एक रिप्रेजेंटेशन होता है, केवल यही दो तरीके से रिप्रेजेंट हो सकता है, एकदम फिक्स कर लीजिए। दूसरा होता है कि यदि टर-, एक तो टर्मिनेट हो जाएगा, मतलब कि, अ, एक फिक्स पीरियड के बाद जो है रिमाइंडर zero आ जाएगा डिवाइड करने पर। और दूसरा ये होता है कि नॉन terminating, मतलब टर्मिनेट नहीं होगा, non terminating, non terminating repeating होगा। नॉन terminating क्या होगा? repeating होगा। मतलब यदि टर्मिनेट नहीं करेगा तो एक फिक्स ब्लॉक ऑफ digits जो है रिपीट करेंगे, मतलब कुछ ब्लॉक ऑफ digits रिपीट करेंगे बार बार, जैसे कि नॉन terminating repeating बोलते हैं। या फिर इस repeating वर्ड जो है ना, इसके लिए एक दूसरा वर्ड भी यूज करते हैं, recurring. जैसे कि ये करते हैं हम लोग recurring, R E C U double R I N G, recurring, okay. तो नॉन terminating recurring या नॉन terminating repeating, यदि ऐसा बोला रहेगा तो समझिए कि वह Rational number है, या फिर terminating decimal रहेगा तब भी Rational number है। तो केवल दो तरीके से Rational numbers को रिप्रेजेंट कर सकते हैं decimal के फॉर्म में, और वो हमेशा और हमेशा ऐसे ही होता है। तो अब चलिए इसमें मेन कॉन्सेप्ट क्या है वो समझते हैं। तो यहाँ पर पहले बात करते हैं फर्स्ट की, terminating decimals का। तो जब भी terminating decimal रहेगा तो वह हम जानते हैं कि p by q क्या होता है, p by q के फॉर्म में होता है Rational number, ओके। और यदि वह terminating decimal हुआ p by q, तो हमेशा q के जो prime factors होंगे वह या तो 2 होगा या फिर 5 होगा, मतलब 2 to the power m into five to the power n। इस फॉर्म में हमेशा q को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास है वन अपान टू, तो वन अपान टू में जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, 2 है। तो देख रहे हैं आप ना, 2 टू द पावर एम के फॉर्म में यह है, मतलब या तो 2 होना चाहिए या 5 होना चाहिए। जो डिनोमिनेटर है वो या तो इसके फैक्टर्स मतलब या तो 2 होना चाहिए या फिर 5 होना चाहिए, या दोनों हो सकता है, 2 और 5 दोनों हो सकता है। माने 2 और 5 के अलावा कोई तीसरा फैक्टर नहीं होना चाहिए।
तभी वह terminating decimal हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए वन अपान टू को जब कन्वर्ट करेंगे आप decimal फॉर्म में तो मिलेगा आपको जीरो पॉइंट फाइव, तो टर्मिनेट हो चुका है बिल्कुल। वन अपान फोर को आप टर्मिनेट करें मतलब कि करेंगे तो देखिए वन अपान फोर में आप देख सकते हैं कि फोर को हम यदि फैक्टराइज करेंगे तो मिलेगा टू इंटू टू, तो केवल टू मिल रहा है, या तो केवल टू मिले या केवल फाइव मिले या फिर टू और फाइव का कॉम्बिनेशन मिले, मैंने बताया ना, तभी वह terminating decimal के फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। तो वन पॉइंट फोर को यदि कन्वर्ट करेंगे तो मिलेगा आपको zero point zero point two five. आप मतलब डिवाइड करके देख लीजिएगा। अब यहाँ पर ये मान लीजिए मिलता है थ्री अपॉइंट टू, तो ये कैसा होगा, तो ये भी बिल्कुल ही terminating होगा। क्यों? क्योंकि टू है यहाँ पर डिनोमिनेटर में, तो बिल्कुल टू और फाइव फैक्टर्स में तो टू आ रहा है, तो डिवाइड कर दीजिए यहाँ पर टू वन या टू पॉइंट टेन हो गया, two five ten, one point five आएगा। तो कहने का मतलब है कि कोई भी आप ले लो Rational number जिसका डिनोमिनेटर में टू और फाइव हो, जैसे कि मैं ले लेता हूँ यहाँ पर एक तीसरा one upon two into five, मतलब कि टू और फाइव का एक एक नंबर ले लीजिए, तो ये मिलेगा आपको वन अपान टेन, और वन अपान टेन का decimal representation जो होता है वो होता है जीरो पॉइंट वन, तो बिल्कुल ये terminating है। अब वैसे ले लीजिए one upon two into two into five, मतलब कि ले लीजिए वन अपान टू टू फोर फाइव ट्वेंटी, मतलब वन अपान ट्वेंटी यदि रहेगा तो ये भी क्या होगा, terminating होगा, क्योंकि ट्वेंटी का फैक्टर्स में आते हैं टू टू फाइव आता है, मतलब कि इसको आप लिख सकते हो two to the power two into five to the power one. मतलब देखिए ये जो फॉर्म है ये एग्जैक्टली इससे मैच कर रहा है, है कि नहीं, टू टू the power two और इंटू फाइव टू वन है यहाँ पर, मतलब एम की वैल्यू यहाँ पर टू है और एन की वैल्यू क्या है, वन है। तो वन अपॉइंट ट्वेंटी को यदि हम decimal के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो मिलेगा आपको zero point, zero point zero five, okay, zero point zero five. तो कहने का मतलब है कि आप चाहें जितना भी ले लो नीचे डिनोमिनेटर में, जैसे मैं ले लेता हूँ यहाँ पर एक बार और यहाँ पे वन अपान लेट सपोज और two into two into five into five, यदि ऐसा ले लेते हैं और एक बार और टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये जो नंबर होगा ये इसका भी decimal representation जो होगा वो क्या होगा, terminating होगा हमेशा। मतलब कि बस देखना है ना कि नीचे के जो फैक्टर्स हैं, नीचे के जो, नीचे का जो नंबर है, नीचे मतलब कि डिनोमिनेटर जो है उसके फैक्टर्स टू या फाइव आ रहे हैं कि नहीं, this is the only concept, okay. तो हम समझ गए कि terminating decimals कौन कौन से होंगे, माने किस Rational number का decimal representation terminating होगा, कब होगा, केवल क्यू बताएगा, केवल डिनोमिनेटर बताएगा कि वो decimal कब होगा। हम समझ चुके हैं इस फॉर्म रहेगा तब, तो इसकी बातें हो चुकी हैं। आप कोई भी ले लो decimal number और देखो कि क्यू जो है वो टू और फाइव के फॉर्म में हो पा रहा है कि नहीं कन्वर्ट, उसके उसके मतलब फैक्टर्स जो है टू और फाइव ही केवल हैं कि नहीं। यदि टू और फाइव के अलावा कोई दूसरा हो जाता है तो आप कह सकते हो डायरेक्टली कि वह terminating decimal नहीं होगा। अब बात करते हैं नॉन terminating decimals की। जब नॉन terminating होगा तो बस इसमें वही कॉन्सेप्ट है जो हमने यहाँ बताया terminating केस में, उसके अपोजिट होगा। मतलब कि ऐसा rational number p by q जिसमें q को यदि हम फैक्टराइज करें तो टू और फाइव यदि मिलता है, टू the power five और five to the power n मिलता है, तो उसके साथ साथ एक और फैक्टर मिलना चाहिए।
मैंने एक अनदर फैक्टर भी होना चाहिए। यदि मतलब कि इसको हम कर सकते हैं अनदर फैक्टर, यहाँ पे कर सकते हैं another factor to the power ले लेते हैं पी, सॉरी ले लेते हैं क्यू एम टी लेते हैं पावर इसका। तो यहाँ पर हो जाता है, मान लीजिए टी पावर ले लिए हम यहाँ पर। तो क्या हुआ यहाँ पर देखिए, मतलब कि टू और फाइव क्यू का जो डिनोमिनेटर है उसके फैक्टर्स या तो टू हो या फाइव हो, मतलब कि हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन एक अनदर फैक्टर जरूर होना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि p बाई क्यू जो Rational number है उसका रिप्रेजेंटेशन जो है नॉन Terminating repeating होगा। जैसे मैं यहाँ बताता हूँ आपको वन अपान, जैसे हम ले लेते हैं वन अपान थ्री, तो देखिए इसमें वन अपान थ्री में थ्री का फैक्टर्स निकालेंगे तो केवल थ्री आएगा और थ्री ही आएगा केवल, है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए टू और फाइव तो नहीं आ रहा, तो कोई बात नहीं है, टू और फाइव यदि आ भी जाता तब भी वह नॉन Terminating repeating होता, क्योंकि थ्री यहाँ पर एक अनदर फैक्टर आ चुका है। तो यदि हम यहाँ पर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो आएगा इसका zero point three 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 three, ऐसे मतलब थ्री थ्री जो है इन्फिनाइट टाइम्स आता रहता है। तो इसी को हम decimal representation में जब लिखते हैं तो जीरो पॉइंट थ्री बार लिखते हैं। ओके, तो जैसे मैं कुछ ऐसे फैक्टर्स को यहाँ पर रिप्रेजेंट करके देख लेता हूँ कि क्या हो रहा है। जैसे यहीं पर कर रहे थे हम लोग वन अपॉन थ्री को, तो वन में डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पर थ्री से, और देखेंगे कि जीरो पॉइंट बढ़ाने पर यहाँ टेन हो गया, तो थ्री थ्री जा यहाँ हो जाएगा नाइन और मिलेगा वन, फिर वन आ गया तो फिर जीरो आ जाएगा, यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन फिर से हो जाएगा, फिर यहाँ पे आ जाएगा नाइन, फिर मिलेगा आपको वन, फिर मिलेगा जीरो, फिर ऐसे ही मतलब रिपीट होता रहेगा बार बार। तो इसी बात को मैंने लिख दिया यहाँ पर जीरो पॉइंट थ्री बार। तो जितने ब्लॉक ऑफ digits जो है रिपीट करेंगे तो उन ब्लॉक ऑफ digits के ऊपर जो है एक बार लगा देते हैं और सिंपली उसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो अब यदि देखिए, अब यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट है कि ये जो ब्लॉक ऑफ digits रिपीट कर रहे हैं वो कितने block of block of digits जो है रिपीट कर सकते हैं और उनको क्या बोलते हैं। ठीक है, जैसे वन अपॉन सेवन है मान लीजिए, तो वन अपॉन सेवन को यदि आप decimal के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे तो हम यहाँ पर डिवाइड करके देख लेते हैं क्या आ रहा है। तो यदि हम डिवाइड करते हैं तो वन में डिवाइड करना पड़ेगा सेवन से, तो यहाँ पर पहले वन से नहीं जा पाएगा तो जीरो पॉइंट बढ़ाएंगे, यहाँ पर पॉइंट बढ़ाएंगे तो यहाँ मिलेगा टेन, और सेवन से एक बार जाएगा पहले तो ये हो जाएगा सेवन वन जा सेवन, मिलेगा आपको थ्री, थर्टी हो गया। अब फोर टाइम्स जाएगा ये, तो यहाँ पर हम इसको इरेज कर लेते हैं, तो फोर टाइम्स जाएगा यहाँ पर सेवन फोर ट्वेंटी एट मिल जाएगा और ये मिल जाएगा ट्वेंटी, और फोर सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा नेक्स्ट टाइम, और ये मिल जाएगा आपको सिक्स, सिक्सटी हो गया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो ये मिलेगा आपको फोर, फोर्टी हो गया। तो अब यहाँ पे फोर्टी में ले जाते हैं, तो फोर्टी में ले जाएंगे तो, अ, सेवन फाइव या थर्टी फाइव होता है, तो ये मिलेगा फाइव, फिफ्टी हो गया। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, तो ये हो गया फोर्टी नाइन, वन हो गया टेन। देखिए अब यहाँ पे वन आ गया तो फिर टेन आ गया, मतलब टेन आ गया मतलब कि शुरू से फिर से रिपीट होने लगा। यहाँ पे टेन यहाँ था, फिर यहाँ से एक बार जाएगा तो यहाँ जाएगा सेवन, फिर आएगा यहाँ पे थ्री तो थर्टी हो जाएगा। देखिए ये वाला थर्टी आ गया। फिर ऐसे ही मतलब कि जो भी यहाँ पे नंबर थे वो फिर से रिपीट होने लगे। वन के बाद फिर फोर आएगा, फिर टू आएगा, एट आएगा, फाइव आएगा, फिर सेवन आएगा, फिर से रिपीट होने लगेगा one four two eight five seven, one four two eight five seven, ऐसे करके। ओके, इसका मतलब कि यहाँ पर जो ये ब्लॉक ऑफ digits हैं one four two eight five seven, ये ब्लॉक ऑफ digits जो है रिपीट कर रहे हैं बार बार, ठीक है। मतलब कि one four two eight five seven, one four two eight five seven, ऐसे करके आप इनफाइनाइट तक लिख सकते हैं बिल्कुल। और यही ब्लॉक ऑफ digits जो है रिपीट कर रहे हैं बार बार। तो यहाँ पर मेन कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पर जो ब्लॉक ऑफ digits रिपीट कर रहे हैं वह कितने हैं। देखिए यहाँ पर one two three four five six, तो यहाँ पर सिक्स ब्लॉक, सिक्स जो digits हैं वह रिपीट कर रहे हैं। तो सिक्स जो digits हैं वह हमेशा जो नंबर है सिक्स digits का वो क्या है, सेवन से लेस है। इसका मतलब यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये है कि यदि नॉन terminating repeating का decimal होता है, मतलब वन अपॉन सेवन, मतलब ऐसा rational number होता है जिसका रिप्रेजेंटेशन जो है नॉन terminating repeating के फॉर्म में हो रहा है, तो उसका डिनोमिनेटर जो होगा उससे हमेशा less number of block of digits he repeat करेंगे। मतलब कि सेवन है तो देखिए सिक्स नंबर ऑफ digits जो है मैक्सिमम रिपीट कर रहे हैं, तो हमेशा लेस नंबर ऑफ digits ही रिपीट करेंगे यदि रिपीट करते हैं तो, ठीक है। Less number of block of digits repeat करेंगे, जितना डिनोमिनेटर होगा उससे हमेशा less number of digits repeat करेंगे। यहाँ पर देखिए थ्री है तो थ्री से लेस क्या है, यहाँ पर एक नंबर रिपीट कर रहा है, केवल थ्री रिपीट कर रहा है, तो यहाँ पर थ्री है इसलिए एक नंबर रिपीट कर रहा है, तो one block of digit repeat कर रहा है। यदि मान लीजिए रहता है वन अपान सिक्स, तो वन अपान सिक्स को यदि आप चेक करेंगे तो वन में डिवाइड करते हैं, सिक्स से देखते हैं क्या आ रहा है, तो सिक्स से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा जीरो पॉइंट, यहाँ हो जाएगा टेन और यहाँ से हो जाएगा, अ, सिक्स वन जा सिक्स, आपका मिल जाएगा फोर, फोर्टी हो गया, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फाइव जा सिक्स, सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, और ये मिल जाएगा आपको फोर, फोर्टी हो गया, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, मतलब कि यहाँ पर देखिए अब ये सिक्स सिक्स रिपीट होता जाएगा, मतलब वन अपॉन सिक्स को आप जब decimal फॉर्म रिप्रेजेंट करेंगे तो आपको मिलेगा जीरो पॉइंट वन सिक्स बार, ठीक है। तो मतलब इसमें केवल एक ही नंबर रिपीट कर रहा है, केवल सिक्स रिपीट कर रहा है। तो हम देख रहे हैं कि डिनोमिनेटर क्या है, यहाँ पर सिक्स है ना, तो सिक्स से ये हमेशा जो number of block of digit repeat करेंगे वो हमेशा लेस होंगे, यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर मैंने सारी बातें बता दिया है। तो मेन यहाँ पर होल जो कॉन्सेप्ट है ना इसका decimal representation of rational numbers का, वो यही है कि दो तरीके से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं Rational numbers को। पहला terminating decimal के फॉर्म में, दूसरा नॉन terminating decimal के फॉर्म में। यदि नॉन terminating होगा तो वह repeating होगा, मतलब कि उसमें कुछ ब्लॉक ऑफ digit जरूर रिपीट करेंगे। जैसे कि 2.8787 87 dot dot dot, यदि ऐसा नंबर कोई लिखा हुआ है कहीं पर तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो कि ये नॉन terminating repeating है, इसका मतलब कि ये क्या है, Rational number है। ठीक है, तो किसी भी decimal को देख करके आप पता कर सकते हो कि वह Rational number है या नहीं है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम 2.87 बार, तो ये नंबर जो है क्या है, एक Rational number है। यदि मान लीजिए दे दिया ऐसे 2.10 10 10 10 dot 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 dot, तो आप कहोगे कि this is a rational number, क्योंकि इसमें एक block of digit, certain block of digit जो है रिपीट कर रहे हैं। सो ये, ये जो है टेन टेन जो है रिपीट हो रहा है बार बार, तो this is a rational number. तो कहने का मतलब कि कॉन्सेप्ट आप ऐसे भी है, आप डेवलप कर सकते हो और पता कर सकते हो इससे। और यहाँ पर एक और बात आपको थोड़ा सा मैं बता दूँ एक्स्ट्रा कुछ, ठीक है, एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए, कि यदि आपके दो decimal फॉर्म में दो नंबर्स दिया हुआ है decimal में, तो दे दिया मान लीजिए कि 2.1 और 2.2, और इनके बीच में आपको आ, कुछ नंबर्स फाइंड करना है, तो बड़े आसानी से फाइंड कर सकते हैं। कैसे? देखिए 2.1 के और 2.2 के बीच में यदि Rational numbers फाइंड करना है बहुत सारे, तो क्या करना होगा, बस इसको ऐसे लिख दीजिए, मतलब कि 2.1 और 2.2 को आप लिख सकते हैं इस तरीके से 2.100 है कि नहीं, 2.1 को लिख सकते हैं 2.10 भी लिख सकते हैं, 2.10 लिख सकते हैं, 2.11 को, 2.1 को, और 2.2 को लिख सकते हैं 2.20। मतलब कोई अंतर नहीं है, एक जीरो जब decimal के बाद जीरो बढ़ाते रहते हैं तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता उस पर, ठीक है। तो अब यहाँ पे 2.10 आ गया, यहाँ पे 2.20 आ गया। तो अब इनके बीच में decimal, इनके बीच में जो decimal numbers होंगे वो क्या-क्या होंगे, तो यहाँ पर इसके बाद जो decimal नंबर होगा वो होगा 2.11, फिर 2.12, 2.13, ऐसे डॉट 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 कहाँ तक होगा 2.19। उसके बाद क्या आ जाएगा, ये वाला नंबर आ जाएगा, इसके बाद जो है ये वाला नंबर आएगा 2.20। तो कहने का मतलब कि आप कहोगे कि 2.10 और 2.20 ये जो दो Rational numbers हैं, इनके बीच में जो नंबर्स हैं जो कि Rational number होंगे वो आप तुरंत बता सकते हो कि 2.11 होगा, 2.12 होगा, 2.13 होगा और 2.19 तक होगा। तो ये आप जो ये जो 9 decimal numbers हैं इनको तुरंत बता सकते हो कि इनके बीच में ये लाई करते हैं। तो ये भी एक तरीका है Rational numbers को फाइंड करना दो नंबर्स के बीच में, decimal का फॉर्म रहेगा तब। तो खैर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आप समझ चुके हैं कि क्या इसका मेन कॉन्सेप्ट है decimal representation करने का Rational numbers का। यदि आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा। कोई भी और डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा, मेरी पर्सनल गारंटी है। और यदि आपको कोई डाउट नहीं भी होता है तब भी आप कुछ कमेंट जरूर करिए। Thank you so much for watching, bye.